नमस्कार दोस्तों, आज सेकेंड ऑफ फरवरी 2023 है और जैसा आप देख सकते हैं कि जो मैंने वादा किया था दाढ़ी वाड़ी बनवाने का, वो मैं बनवा कर आया हूँ। लेकिन आज आपको दिखाता हूँ कि कैसे मैंने अपना ही प्रण तोड़ा और आज का दिन मेरे लिए कल के दिन से भी बेहतर रहा। इससे पहले कि वो बात करें, कुछ ज़रूरी बातें करनी है। मैं हर रोज़ आपको अपना एक व्हाट्सएप नंबर देता हूँ, nine eight seven one zero double six double three seven, और आप लोगों को कहता हूँ कि वहाँ पे हमारे दो व्हाट्सएप ग्रुप हैं, इंट्राडे और स्विंग, उसको ज्वाइन करने के लिए व्हाट्सएप करें। अब आप में से बहुत से लोग ये बात शायद जान के, शायद अनजाने में नहीं समझते कि ये पेड व्हाट्सएप ग्रुप है, तो यहाँ पे फ्री में कोई ज्वाइनिंग नहीं है। उसके प्राइसेस मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, व्हाट्सएप करोगे दोबारा बता देंगे। इंट्राडे का प्राइस है rupees twenty five thousand plus GST अठारह परसेंट। स्विंग का प्राइस है थर्टी थाउजेंड प्लस अठारह परसेंट GST। तो ये आपको पेमेंट करनी होगी, ये पेड Telegram ग्रुप्स हैं। अब दूसरी बात ये है कि आप में से बहुत से लोग चाहते हैं कि हम वेबिनार करें। अब भाई साहब, मेरे पास फालतू टाइम नहीं है कि मैं फ्री में वेबिनार करूं। तो अगर आप में से लोग इंटरेस्टेड हैं और अगर हमारे पास कम से कम पचास लोग आ जाते हैं तो हम एक व्हाट्सएप वेबिनार के बारे में सोच सकते हैं। अंदाजन तारीख जो है वो हमने सोची है कि आई थिंक लास्ट सैटरडे जो है इस मंथ का, वो हम रखने के बारे में सोच रहे हैं, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी। इसका भी प्राइस होगा ट्वेंटी थाउजेंड प्लस GST। एक दिन का वेबिनार होगा, इसमें आपको जो है टूल्स एंड टैक्टिक्स बताएंगे एक ऑप्शन बायर के। तो अगर आप लोग कीन हैं तो हमें कांटेक्ट करें, फटाफट रजिस्टर करें और फिर हम आगे बढ़ सकते हैं। कोई ज़बरदस्ती नहीं है और ना ऐसा है कि जैसा आप लोगों में से कईयों को अंदाज़ा हो रहा होगा कि नहीं नहीं मेरे तो लॉसेस हो रहे हैं इसलिए मैं वेबिनार कर रहा हूँ, मेरे को घर चलाना है इसलिए मैं कर रहा हूँ। जी नहीं, मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि हम एक दिन में क्या करते हैं। तो अगर आपको ये गलतफहमी है तो वो अपने दिमाग से निकाल दो। हमें लोगों ने कहा कि आप जो है वेबिनार करो, इसलिए कर रहे हैं। ठीक है, अब आज का आपको रिजल्ट मैं दिखा दूं क्योंकि वो दिखाना ज़रूरी है। तो आज हमने five lakh forty four thousand कमाया। इस बीच में मैं अपनी दाढ़ी भी बनवा कर आया। तो आज आपको हम ये बताते हैं कि ये सब हुआ कैसे। ठीक है, इरादा मेरा शुरू में यही था कि आज ट्रेडिंग नहीं करनी। अब जितने भी ये सैलून हैं ये खुलते हैं ग्यारह बजे, तो अब नौ से ग्यारह बजे तक करें क्या? तो मैंने सोचा कि ठीक है, तब तक छोटा मोटा कोई ट्रेड मिलता है, क्योंकि आज जो है अदानी के एफपीओ कॉल ऑफ की वजह से गैप डाउन होना था। तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गैप डाउन हुआ ये, और गैप डाउन हुआ ऑलमोस्ट कल के लोज पे। तो अब एक चीज मैं आपको बताता हूं कि हमारे दो सेटअप हैं। एक है ऑप्शन बाइंग का डे। ऑप्शन बाइंग का डे होता है जब आप पिछले दिन पे रेंज बाउंड होते हैं, 200 के आसपास होते हैं, 200 पीरियड एवरेज, ये पाँच मिनट का चार्ट है, और करंट डे पे आप ब्रेक डाउन करते हैं और ऐसे चलते हैं, तो ये ऑप्शन बाइंग डे होता है। ऑप्शन सेलिंग डे वो होता है जिस डे पे पिछला डे बहुत चौपी और पिछला डे ट्रेंडिंग होता है और करंट डे जो है वो इसके अंदर जो है इनसाइड डे बनता है। अब जब भी इतनी बड़ी रेंज होती है तो अक्सर प्राइस जो है प्रीवियस लो पे गैप डाउन कर सकता है। अगर कुछ ऐसी बात हो आज थी तो पिछले दिन के का लो अगर आप होल्ड करते हैं तो वहां से मार्केट को स्ट्रॉन्ग बाय बाइंग मिलती है। तो अदानी के शेयर तो सुबह सुबह ही लटक गए थे, तो सुबह सुबह पहले हमने जो है ये जब लो टेस्ट हुआ तो हमने बैंक निफ्टी कॉल ली, वो बहुत बढ़िया ट्रेड था और विद इन वन आवर हमें जो है ये ऊपर का price almost forty six fifty seven hundred मिल गया। तो वहाँ पे हमने अपना पहला प्रॉफिट बुक कर लिया। तो उस वक्त मेरी मर्जी थी कि भाई ट्रेडिंग बंद कर दें और सलून चलें। तो मैं सलून चला गया और सलून जाके मैंने अपना काम कराया। अब हुआ क्या कि साढ़े दस में गया और बारह बजे तक आ गया वापस। अब क्या करें? अब बारह बजे मेरे को ये जानकारी मिली कि कल एसबीआई के रिजल्ट हैं। तब तक एसबीआई कुछ दस रुपए नीचे था और HDFC बैंक और आईसीआईसीआई बैंक जो है नए लोज नहीं बना रहे थे। तो अगर ये तीन बंधु मिल जाएं तो आप बैंक निफ्टी को नीचे नहीं ले जा सकते। तो यहां पर कहीं यहां पर कहीं हमने लॉन्ग जाने की कोशिश की और इस बड़ी बार से पहले हमारे पास लॉन्ग पोजीशन थी और यहाँ कहीं हम बाहर हो गए। अप्रॉक्सीमेटली हमें 220 पॉइंट ऑप्शन में मिले, तो एक बड़ा अच्छा डे कंस्ट्रक्ट हो गया। अब सवाल ये है कि कल क्या करना है। अब आज के दिन में आप ये देख रहे हैं 200 यहाँ पे है, तो ये हमारा सेटअप बन रहा है कल के ट्रेंडिंग डे मूवमेंट के हिसाब से। तो हमारे पास ये रेंज बनी हुई है। अगर हम 4700 के ऊपर निकलते हैं तो हम लॉन्ग जाएंगे। अगर हम ये मोटा मोटा 4150 के नीचे ब्रेक डाउन करते हैं तो हम शॉर्ट पोजीशन लेने की कोशिश करेंगे। जहां तक निफ्टी का ताल्लुक है, निफ्टी पे भी एक सिमिलर रेंज है। आज हमने स्विंग ट्रेडर्स जो हैं हमारे, उनको मार्च की ऑप्शंस में लॉन्ग पोजीशंस दिलवाई हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से मोटा मोटा बैंक वैंक का हो गया, अदानी का नहीं हुआ, लेकिन you know banks और रेस्ट ऑफ द मार्केट जो है काफी उनकी धुलाई हो चुकी है। तो कल अगर आप ये जो है सेवनटीन सिक्स फिफ्टी सिक्स सिक्सटी के ऊपर जाते हैं तो आप लॉन्ग पोजीशन लेंगे। अगर आप ये सेवनटीन फोर नाइन्टी के नीचे ब्रेक डाउन करते हैं तो आप शॉर्ट पोजीशन लेंगे। मैं अब जो है इमीडिएट टर्म्स में जैसे फ्राइडे और मंडे के लिए इतना ज़्यादा बेरिश नहीं हूँ। अब फ्रेश बेरिशनेस के लिए आपको फ्रेश न्यूज़ चाहिए होगी। हो सकता है बाजार जो है यहाँ कुछ देर ठहर सकते हैं, कंसोलिडेट कर सकते हैं, तो नीचे के टारगेट्स हैं, लेकिन इमीडिएटली शायद नहीं है। कल एसबीआई के रिजल्ट्स हैं तो कल एक बैंक निफ्टी में और एसबीआई में पॉजिटिविटी रह सकती है। तो आइडिया ये है कि आप दोबारा 4700 के ऊपर चल सकते हैं। देखते हैं क्या होता है। बट कल हमारा ट्रेंडिंग सेटअप है। तो आज आपको बात समझ में आ गई होगी कि हम लकी थे कि हमें वो दो ट्रेड्स मिल गए। अदरवाइज आज ट्रेडिंग ना करना बेहतर था। तो ऑप्शन बाइंग में ये समझना कि कौन से, कौन सा दिन ऑप्शन बायर का है और कौन सा सेलर का है, ये बहुत बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मार्केट में वॉलेटिलिटी अच्छी है, इसलिए हम पार्टिसिपेट कर पाए। अगर वो 200 पॉइंट की रेंज वाला दिन होता बैंक निफ्टी पे तो आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाते। यही बारीकियाँ हम जो है उस वेबिनार में समझाएँगे, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हों। तो मोटे तौर पे यही बात करनी थी। और मार्केट क्या करेगी, कहाँ जाएगी, इस वक्त मैं उस पर अपना टाइम ज़ाया नहीं कर रहा हूँ। तो मार्केट मुझे बता देगी, मेरे को पता है किस, कहाँ मेरे को लॉन्ग जाना है, कहाँ मेरे को शॉर्ट जाना है। ये एनालिसिस चाहिए, प्रिडिक्शन नहीं चाहिए। जो हम स्विंग बेसिस पे लॉन्ग जा रहे हैं वो इसलिए जा रहे हैं क्योंकि किसी लेवल पे डर का एक्सट्रीम हो गया है। जब लोग सोचना शुरू कर रहे हैं स्टेट बैंक बैंकरप्ट हो जाएगा, एल आई सी बैंकरप्ट हो जाएगा, तो इसका मतलब है कुछ लॉन्ग पोजीशंस बिल्ड करने का टाइम आ गया है और वो इंडिकेशन हमने अपने स्विंग ट्रेडर्स को दे दिया है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। टेक केयर, कल का दिन आपका अच्छा जाए एंड गुड लक।